नानोरा गाउं से ग्रामीडों की लाखो रुपियों की कीमत की 20 भैसों को अग्याद चोर चुरा कर ले गए शिकायत के बाद पुलिस की ततपरता से खोज निकाला शिवपरी जिले के पहुरी थाना शेत्र के नानोरा गाउं से 10 सितंबर को ग्रामीडों की लाखो रुपियों की कीमत की करीब 20 भैसों को अग्या चोर जंगल की रास्ते चोरी कर ले गए थे इसके शिकायत ग्रामीडों ने पहुरी थाने में दर्च कराई थी पोलिस 11 सितंबर की शाम ग्रामीडों की मदद से 18 भैस जंगल से बरामत कर ग्रामीडों के सुपुर्द कर दी है जानकारी के मुताबिद 10 सितंबर को नानोरा गाउं के रहने वाली घंशियाम धाकर पुतर शंकरलाल धाकर एवं कमरलाल जाटव पुतर मठका जाफटर ने पोरी थाने में शिकायत दर्च कराई शिकायत दर्च कराते हुए बताया था कि गाउं की करीब 20 भैसों को अग्याद चोर चुरा ले गए भैस शोरी होने कि शिकायत ग्रामीडों ने छेतरे विधायक सुरेश धाकर से भी दर्च कराई है लाइसेंसी बंदूकों के साथ ग्रामीड भी लेस तलाश ने उतरे थे जंगल ग्रामीड हरी बलब धाकर का कहना है कि हमारी गाउं के कुछ लोग लाइसेंसी बंदूक के साथ एक टीम बना कर जंगल में भैसों को तलाश ने बीते रोज उतरे थे इधर पुरी S.T.O.P. सुजीत भधारिया ने एक टीम गठित कर जंगल में भैसों की दलाशी के लिए उतार दी इसकी बाद पुलिस टीम और ग्रामीडों ने मिलकर महादेवा घाटी के जंगल से 18 भैसों को बरामत कर लिया इसकी साथ भी बताया लेकिन ये कुछ अमारी मदद थी हम सब पूरे गाओं के पूरे गाओं वासी एक साथ मिलकर जंगल में और अमने कि खुछ हमारे जो लाइशन्स बाद बंदी थी उन से अमने एक दो फायर करके और उन से बैसा भी चुडा ली बहुत प्रसासन भी आ गया था इससे अमें ये लाब मिलता है कि जो लोकल का बजायक होता है वो अमके बहुत सबूर कर दे हैं इसलिए मैं चाहूँगा कि हमारी मदद की धन्नवाद थी हम नंतरी जी के पास गए थे उन्होंने प्रसासन लिया पून भी लगाया लेकिन तब तक प्रसासन पहुंच था उ और हमारी अच्छी मदद भी की पता चलता है कि लोकल का बजायक होना भी बहुत अन्वार रहे हैं बहुत बहुत धन्नवाद